दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बदलते मौसम के कारण सर्दी, खांसी, जुकाम, गले में खराश होना। तो दोस्तों अगर आप भी इस तरह की परेशानियों से परेशान हैं तो तो दोस्तों आज के बताए गए उपाय आपके लिए रामबाण साबित होगा। और आप सब जानते हैं कि आज के समय में अगर सर्दी, खांसी, जुकाम या गले में खराश है तो तो घबराहट सी महसूस होने लगती है। घबराहट का कारण है कोरोना जैसे महामारी। तो दोस्तों अगर आपको भी गले में खराश है, सर्दी है, खांसी है तो यह टिप्स आप ज़रूर अपनाएं। इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें जो भी सामग्री का प्रयोग किया गया है वह आपके घर में यानी आपके किचन में उपलब्ध रहता है। तो आइए दोस्तों जानते हैं कौन-कौन सी ऐसी सामग्री है जो इसके लिए ज़रूरत है। दोस्तों इसके लिए काली मिर्च, अदरक, लौंग, गुड़ और तुलसी जी के कुछ पत्तों की ज़रूरत पड़ेगी। दोस्तों यह उपाय आप घर पर अपनाकर आप अपने गले का दर्द, खराश, सर्दी, खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों अगर आप यह उपाय घर पर कर लेते हैं तो आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। दोस्तों इस चाय को बनाने के लिए आपको एक छोटे से पतीला में डेढ़ गिलास के हिसाब से पानी रखना है आपको। दोस्तों जब पानी बॉयल होने लगे तो उसमें आपको तुलसी जी के पत्ते, काली मिर्च, ये ध्यान रखना है दोस्तों आप काली मिर्च ज़्यादा न डालें। अगर आप सिंगल चाय पी रहे हैं यानी आप सिंगल पीने वाले तो दो से तीन न डालें। और अदरक की क्वांटिटी को भी आप ध्यान रखें, अदरक की जो क्वांटिटी है उसको भी कम डालें क्योंकि यह बहुत ही गर्म होता है। दोस्तों तुलसी जी के जो पत्ते हैं वो पानी उबलने के समय में ही डाल दें क्योंकि तुलसी जी के जो पत्ते होते हैं उसको पकने में टाइम लगता है, इसलिए तुलसी जी के जो पत्ते हैं उसको पहले डालें। तो दोस्तों आपने अभी तक इसमें अदरक, काली मिर्च, लौंग और तुलसी जी के पत्ते डाल चुके हैं। अब आपके पास जो सामग्री बची है वह गुड़ है और चाय पत्ती। तो दोस्तों आप अब चाय पत्ती डाल दें और चाय पत्ती डालने के बाद आप उसके बाद में कम से कम दो मिनट के बाद आप फिर गुड़ को डालें। दोस्तों एक बात का ध्यान रखना है कि जब आप स्टोव चालू करते हैं तो हीट ज़्यादा ना बढ़ाएं, हीट कम रखें क्योंकि इसको जलाना नहीं है, इसको पकाना है अपने को। दोस्तों आपको देखना है कि आपने डेढ़ कप पानी का चाय बना रहे थे तो डेढ़ कप में से अगर आपके पास एक कप चाय बच गया है तो आपको स्टोव बंद कर देना है। उसके बाद दोस्तों उसको छान लें, छान कर जितने भी चाय बचता है यानी एक कप के हिसाब से जो भी चाय बचता है आप उसको पिएं।
इस तरह से दोस्तों इस तरह की चाय जो है कम से कम आप दिन में दो बार ज़रूर पिएँ। जब आप दो बार यानी दो दिन तक यूज करते हैं, तीन दिन तक यूज करते हैं तो इसका तो साइड इफ़ेक्ट नहीं है, आप हमेशा अपने लाइफ में यूज कर सकते हैं। लेकिन आप कम से कम दो से तीन दिन यूज करते हैं तो इस तरह की जो भी बीमारियां हैं, सर्दी खांसी, गले में खराश होना, वह पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। दोस्तों इस तरह की छोटी-छोटी सी बीमारियों के लेकर आप घबराएं नहीं। दोस्तों इस तरह की जितनी भी बीमारियां होती है बदलते मौसम के कारण अधिकतर आपने देखा होगा और होता भी है। जिस व्यक्ति का इम्यूनिटी सिस्टम बेस्ट होता है वह इन सब बीमारियों से बच जाते हैं और जिनका इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर होता है तो जैसे भी मौसम चेंज होता है वह इस तरह की बीमारियों से ग्रसित हो जाते हैं। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, अपने रिलेटिव के साथ शेयर करें, ताकि कोई इस तरह की बीमारियों से परेशान है उसको भी आराम हो जाए और वह स्वस्थ महसूस करे। और दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आप स्वस्थ पूर्वक अपने घर पर होंगे। Thanks friends for watching.